Hi friend, Das plumbing work में स्वागतम। आज मैं सिखाने वाला हूँ S type one piece commode कैसे सेटिंग किया जाता है प्रॉपरली। दोस्तों, हम लोगों का पहले से SWR pipe का लाइन किया हुआ था, उसी को हम लोग कटर मशीन से अभी कटिंग कर रहे हैं। ये वाला जो कोमोड लग रहा है एस टाइप है, इसीलिए उसको ज़मीन के अंदर से पाइपलाइन हुआ है, उसी को हम लोग अभी कटिंग कर रहे हैं। ये वाला जो कटिंग हो रहा है ये फ्लोर का लेवल लेवल से कटिंग होगा, ठीक है। नहीं तो वो जो गैसकट वॉशर मिलता है वो नहीं ठीक से बैठेगा, ठीक है। पहले इसको कटिंग करना होगा, फिर उसी में हम लोग का वॉशर बैठेगा जो कंपनी तरफ से मिलता है वही हम लोग लगा रहे हैं, ठीक है। अभी इसको हम लोग अच्छा तरीके से लेवल कर दे रहे हैं पाइप को। अभी हम लोग एस टाइप कोमोड जो वन पीस है उसी को हम लोग निकल रहे हैं कार्टून से, ठीक है। अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। अभी इसको हम लोग मेजरमेंट लेंगे, देखिए कैसे मेजरमेंट होता है इसका प्रॉपर तरीका से, ठीक है। पहले से इसको नीचे से जो आउटलेट है कोमोड का, उसी का आउटलेट से पीछे वाला जो कोमोड का बेस है उसका जो मेजरमेंट होता है, देखिए 5 इंची मेजरमेंट है हम लोगों का। अभी हम लोग सीधा करके 5 इंची टेप से मार्किंग कर रहे हैं। अभी मार्किंग हो जाने के बाद, ठीक है, पाइप का जो बीचों बीच एगो टेंसरवेट हो, नहीं तो सीधा वाला जो भी चीज़ मिलेगा उसी से सेंटर कर लीजिए, ठीक है। सेंटर हो जाने के बाद उसको मार्किंग कर लेना है, ठीक है। फिर कोमोड को बैठा कर उसका जो पीछे वाला दो गो स्क्रू का जगह है उसका मार्क लेना है, ठीक है, टाइल्स में। अभी हम लोग उसमें तो पेन नहीं घुस रहा है, कोई भी मार्किंग नहीं हो रहा है, उसीलिए हम लोग जो कील है कील से हम लोग मार्किंग कर रहे हैं, ठीक है। अभी मार्किंग हो जाने के बाद कोमोड को हम लोग हटा के स्क्रू के जगह में ड्रिलिंग होगा। अभी देखिए अभी दो जगह में मार्क हुआ है, ठीक है। वहाँ पे अभी ड्रिलिंग हो रहा है।
अभी दोनों साइड ड्रिलिंग हो जाने के बाद उसमें जो कंपनी से PVC बुटका मिलता है, जिसको पैना बोलते हैं हम लोग, ठीक है, उसी को हम लोग देंगे, फिर उससे स्क्रू टाइट हो जाएगा। ठीक है, देखिए कैसे हम लोग जो पैना मिलता है उसको हम लोग हथौड़ा से ठोक दे रहे हैं। ठीक है, वन पीस कोमोड का जो सीट मिलता है, ठीक है, जिसको कवर बोलते हैं कोमोड का, उसको लगाने का तरीका भी बताएंगे कैसे लगाते हैं उसको कोमोड के। ठीक है, वीडियो में बने रहिए तो समझ में आएगा। ठीक है, अभी हम लोगों का जो पैना है उसको हम लोग फ्लोर में दे दिया है। अभी जो गैस्केट वॉशर है उसको हम खोल के अभी जो 4 इंची SWR pipe है उसमें बैठा कर अभी कोमोड को हम लोग फिटिंग करेंगे। ठीक है दोस्तों, अभी दोस्तों देखिए कोमोड को हम लोग वॉशर के ऊपर में बैठा रहे हैं। ठीक है, बैठाने के बाद कोमोड को थोड़ा सा ऊपर से चाप देना है, वॉशर पाइप में सेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फिर हम लोगों का जो कोमोड का दोनों साइड में स्क्रू का पॉइंट है उसमें स्क्रू टाइट करना है। ठीक है, स्क्रू ड्राइवर से देखिए कैसे स्क्रू ड्राइवर से टाइट करना होता है अच्छा तरीके से। ठीक है, दोनों साइड अच्छा तरीके से टाइट कर देना है बढ़िया तरीके से, लूज नहीं रखना चाहिए। ठीक है, लूज होगा तो कोमोड थोड़ा सा भी हिलेगा, उसीलिए बढ़िया तरीके से उसको टाइट कर देना है। ठीक है, टाइट हो जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, जो टाइल्स के ऊपर में कोमोड सेट हुआ है उस जगह में हम लोग वाइट सीमेंट दे के चारों साइड में हम लोग अच्छा तरीके से फिलअप कर देंगे। ठीक है, फिर अभी देखिए कोमोड का सीट कैसे लगता है। देखिए ये कवर का जो लॉक पार्ट है उसको खोल लेना है और दो गो वाशर, रबड़ वाशर है उसी में ये वाला टाइट होगा। देखिए ये रबड़ वाला को उसमें देकर, ठीक है, और दो गो जो कोमोड में होल है, ठीक है, उस होल में उस स्क्रू को देकर फिर स्क्रू ड्राइवर से टाइट देना है और रबड़ वाला पीछे से हाथ देकर उसको पकड़ के रखना है। जितना टाइट देंगे वो वाला जाके डिम्बाकर होकर उसमें टाइट हो जाएगा। ठीक है, बॉल जैसे होकर उस वो वाला टाइट हो जाएगा और पकड़ के कमोड में अटक जाएगा। ठीक है, अभी उसको अच्छा तरीके से दोनों साइड में स्क्रू ड्राइवर से टाइट कर देना है बढ़िया तरीके से। देखिए कैसे टाइट हो जाता है। अभी सीट को पुश कर देना है। देखिए अभी ये वाला लॉक हो गया है। अभी सीट हम लोगों का अच्छे तरीके से सेट हो गया है। अभी चारों साइड से हम लोग हाथ देकर देख रहे हैं अच्छे तरीके से बैठा के। ठीक है, देखिए अच्छा तरीके से बैठ गया है ये वाला। देखिए इसमें अभी हम लोग पानी देकर चेक भी करेंगे। ठीक है, लीकेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो भी हम लोग देख लेंगे। काहे अभी तो इसमें पानी का कनेक्शन नहीं हुआ है। ठीक है, उसी लिए पानी हम लोग बाल्टी से देकर चेक कर रहे हैं। ठीक है, देखिए अभी चारों साइड में देख लेना, कोई भी लीकेज नहीं है। अभी देखिए बढ़िया तरीके से अभी वॉशर के ऊपर में कोमोड बैठा है, कोई लीकेज नहीं है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। ठीक है दोस्तों।